स्वागत दोस्तों आप सभी का हमारे यूटूब चनल तपस्याटीच में दोस्तों आज मैं बात करूँगा कि रेल काउंटर से टिकट को किस परकार से लेते हैं तो दोस्तों कुछ इस परकार से आप भी इस प्रोसेस को फुलो करके आप अपने नजडिकी टिकट घर से काउंटर से डिरект टिकट को इस परकार से ले सकते हैं तो आइए दोस्तों मैं पहुँच गया हूँ कहा टिकट घर रेल्वे अश्टेसन के टिकट घर पहुँच गया है आप लोग देख रहा है आर अक्छी टिकट खिर के इसका खुलने का समय जो है आठ बज़े से लेके दो बज़े तक है इसके अंदर में आप लोग यहां से टिकेट ले सकते हैं कुछ इस परकार से आपको लाइन में लगना होगा फॉर्म को फिलप करके उसके बाद आपको टिकेट मिलेगा तो आएए दोस्तों आप लोग जो इसक्रीन पर फॉर्म देख रहे हैं यहीं ओ फॉर्म है जिसे हमें फिलप करके और फिर लाइन में लगना होगा और काउंटर तक जाना होगा तो मैं आप लोग को बताऊंगा कुछ इस परकार से फॉर्म को फिलप करेंगे तो आप लोग देख रहा हैं मुझे सिलिपर के लिए चाहिए तो मैं ऐसे लिख दिया अगर जेनरल के लिए चाहिए तो जेनरल लिख देता है एसी के लिए चाहिए तो एसी लिख देता है आ गाड़ी संख्या और गाड़ी की नाम तो 1908 उसके बाद यात्रा की तारीक एकईस पांच 2022 आपका जो यात्रा का तारीक होगा उसे आप लोग यहां पर फिलब कर सकते हैं उसके नीचे सिड़नी दिया हुआ निए किस परकार का टिकर चाहिए तो मुझे स्लिपर चाहिए तो कितने आद्मी जाने वाले तो मेरा दोस्त है सिंगल जा रहा है तो एक लिख दिये उसके बाद कहां से कहां तक जाना है तो मुझे सुगाली से सूरत तक जाना है कुछ इस परकार से फिलब कर लेते हैं अगर आपको जहां से जहां तक जाना होगा उसको फिलब कर लिजेग उसके just नीचे मुवाइल नमर दिया हूआ है कुछ इस परकार से मुवाइल नमर को आप लोग फिलब कर सकते हैं यानि कि मैं अपना मुवाइल नमर का तीन अक्षर हैट करके रखा हूँ आप लोग को पूरा लिखना है उसके just नीचे आपको जो यात्रा कर रहा है उनका नाम लिखना है आधार कार्ड के माध्यम से आप लोग को सही सही नाम लिखना है यहाँ पे तो मेरे दोस्त का नाम विकास कुमार है तो मैं विकास कुमार उसका नाम लिख देता हूँ और उसका जेंडर यानि कि वो पुलिंग है तो मैं प कि आपके पास 5 साल से जादे उम्र के बच्चेए तो उनके लिए टिकेट यहां से आप लोग फोर्मभर को भर कर लें सकते हैं लेकिन अगर 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं तो उसके टिकेट लगेंगे कुछ इस परकार से छोड़ देना है उसके बाद आवेदक का नाम क्या लिखना है आवेदक का नाम तो जो यानि कि जिसका टिकट चाहिए उसका नाम यानि कि विकास कुमार का टिकट चाहिए ते विकास कुमार का नाम लिखे हैं आप लोग देख सकते हैं उसके ज जस्ट नीचे आधार संख्या यानि कि आधार संख्या लिखना एकदम जरूरी है ता आप लोग भी आधार संख्या लिखेंगे उसके जस्ट बगल में क्या दे रहा है आवेदक का हस्तक्षर यानि कि जिसका टिकेट है उसका हस्तक्षर चाहिए या जो टिकेट लेने गया है वो भी अपना हस्तक्षर कर सकता है इसमें कोई दिक्कत नहीं है कोई इश्व नहीं है यानि कि जो counter बजाएगा वो अपना हस्तक्षर कर सकता है कुछ इस परकार से form को फिलब करके आप लोग भी counter से ticket को ले सकते हैं ता आए दोस्तो मैं आप लोग को अब दिखाऊंगा कि मै counter से किस परकार से ticket ले लिया हूँ लाइन में लगके दोस्तो बहुत धक्का मुकी होती है बहुत मेहनत लगता है counter से ticket लेने में तो आप लोग भी कुछ इस परकार से इस नियम को फोलो करके counter से ticket ले सकते हैं तो देखिए दोस्तो मैं आप लोग को बारे किसी दिखा रहा कि मैं जो फरम भरा था सेम वही है सुगवली जक्सन से सूरत जाना है आप लोग देख रहा हैं गाड़ी संख्या भी देख सकते हैं तो यात्रा की तारिक देख सकते हैं दोस्तों मैं उमिद करता हूँ कि मेरे दी गई जनकारी आप लोग को काफी अच्छी लग रही है अगर अच्छी लग रहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों तक सेयर कीजिए जय हिन जय भारत